फिर से एक बार आप सबका स्वागत है। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं डिलीट Photo Recovery एप्लीकेशन को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना होगा deleted Photo Recovery. उसके बाद आपको ये एप्लीकेशन थर्ड नंबर में दिखाई देगा। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको इसे ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ देर के लिए वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप उन फ़ोटोज़ को देख सकते हैं जिस फ़ोटो को आपने डिलीट कर दिया था या फिर मिस्टेक से आपसे डिलीट हो गया था। और आप यहाँ पर किसी इमेज को रिकवर करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर इस बॉक्स में आपको तीन इमेज दिखाई दे रहा होगा, तो हम चाहते हैं इसे रिकवर करना, तो यहाँ पर बॉक्स में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर इमेज को सिलेक्ट करना है। इस तरह से इमेज आपको सिलेक्ट करते जाना है, आप जिस भी इमेज को रिकवर करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर रीस्टोर में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हमारा जो इमेज है वो रिस्टोर हो चुका है। उसके बाद हम इसे बैक कर देंगे और हम चेक कर लेंगे हमने जो इमेज रिकवर किया है वो हमारे फ़ोन पर है या नहीं। तो हम इसे बैक कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर फाइल वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और यहाँ पर से आपको फ़ोटोज़ का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो फ़ोटो रिकवर किया है उसे आप यहाँ पर से देख पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो फ़ोटो रिकवर किया था वो आप यहाँ पर आपको दिखाई देगा। फिर हम इसे बैक कर देंगे। उसके बाद हम दूसरा इमेज ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा दूसरा इमेज भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। फिर इसे हम बैक कर लेते हैं। फिर हम तीसरा ओपन करते हैं तो यहाँ पर तीसरा इमेज भी आपको दिखाई दिया। अब इसे हम बैक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर फ़ोटोज़ के ऑप्शन में क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एल्बम में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे चले जाना है इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं रिस्टोर्ड पिक्चर, तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर से आप उन पिक्चर को देख सकते हैं जिसे आपने रिस्टोर किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं deleted Photo Recovery एप्लीकेशन की मदद से आप किसी भी डिलीट फ़ोटो को फिर से रिकवर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। आपको ये video पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.